pm modi भले एक खास पार्टी के बड़े राजनेता हों, मगर वो देश के प्रधानमंत्री होने के नाते सबको साथ लेकर चलने में यकीन रखते हैं। वो जहां जाते हैं उसी माहौल में ढल जाते हैं। यही वजह है कि pm modi जितने लोकप्रिय सियासत में हैं, उतने ही लोकप्रिय Bollywood की दुनिया में भी हैं। कई बड़े कलाकार भी उनके फैन हैं, उन पर कई फिल्में भी बन चुकी हैं। मगर जब बात खुद pm modi की फिल्म देखने की आती है तो आपको बता दें वो काम में इतना व्यस्त रहते हैं कि शायद उन्हें फिल्म देखने का भी मौका नहीं मिल पाता होगा। यही वजह है कि Bollywood सुपरस्टार Akshay kumar ने जब pm modi से पूछा कि आपने आखिरी बार कौन सी फिल्म देखी थी, तो pm modi का जवाब हैरान कर देने वाला था। उन्होंने बताया कि जब से वो प्रधानमंत्री बने हैं एक भी फिल्म नहीं देखी है। हालांकि जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने दो फिल्में देखी थी, एक थी paa और दूसरी फिल्म थी a Wednesday.
फिल्में देखते हैं?
अब ही नहीं देख पाता हूँ, लेकिन मेरे गांव में एक थिएटर था
लास्ट फिल्म कौन सी देखी थी? जी।
और मेरा एक दोस्त था दशरथ करके, उसके पिताजी थिएटर के बाद सिंग चना बेचते थे
अच्छा।
और हम गांव वाले उनको लक्ष्मण भाई थिएटर वाला बोलते थे। वो बेचते थे तो चना से, तो उनसे हमारा परिचय था, तो हम वहाँ जाके बैठते थे। और अगर थिएटर में दर्शक कम है और जगह बची है तो फिर वो थिएटर के बाहर ही बैठते थे, तो वो मालिक को कह देते कि जरा इन बच्चों को बिठा दो ना, तो फिर वो मुफ्त में हमको थिएटर में जाने का मौका मिल जाता था।
हम्म, हाँ, हाँ।
वो लक्ष्मण भाई जो सिंग चना बेचते थे उनके कारण। तो मैं और हमारा वो दोस्त है दशरथ, तो हम दोनों जाके बैठ के मूवी देखते थे।
हम्म।
तो बचपन में मूवी देखने का यही एक हमारा तरीका था। बाद में तो ज़िंदगी ऐसी बन गई तो कोई मौका नहीं मिलता। लेकिन शायद एक Amitabh Bachchan जी आए थे जब मैं सीएम था, तो उनका बड़ा आग्रह था एक paa, paa फिल्म शायद, तो देखने के लिए उनके साथ में चला गया था।
अच्छा। जी बिल्कुल,
एक बार anupam जी खैर आए थे, उन्होंने टूरिज्म को लेकर के एक फिल्म बनाई थी, सीएम था मैं, टूरिज्म को लेकर के एक फिल्म बनाई थी, वेडनेसडे शायद, हाँ, तो वो मैं उनके साथ देखने चला गया था।
तब भी आप सीएम, सीएम ही थे? हाँ, वेडनेसडे।
तो ऐसा कुछ हुआ है, लेकिन वो भी ज़्यादा नहीं कर, मैं बिल्कुल, बिल्कुल नहीं कर पाया।
लेकिन अब pm बन के बिल्कुल नहीं, अब तो आपके वक्त भी नहीं मिलता होगा। अब आपने दे- जरा सा भी नहीं।
<laughs> बिल्कुल नहीं कर पाया।
Akshay kumar ने pm modi से फिल्मों की बात करते करते अपनी फिल्म टॉयलेट एक प्रेम कथा का भी जिक्र किया, जिस पर pm modi ने कहा, मैं वो फिल्म देख तो नहीं पाया, मगर लोगों को बताया कि देखिए कैसे समाज से जुड़ी फिल्में भी बन सकती हैं।
मैंने एक फिल्म बनाई थी, आपको मैंने हल्का सा कुछ बताया भी था पहले कि टॉयलेट एक प्रेम कथा, हाँ, पे फिल्म बनाई थी। और
मैंने वो, मैं खुद देख नहीं पाया, लेकिन मैंने लोगों को बहुत कहा कि देखो भाई सामाजिक जीवन पर कैसे फिल्में चल सकती है और बन सकती हैं।
हाँ, वो हाँ, वो कमर्शियल हिसाब से मैंने पूरे बनाए थे, बल्कि गाने वाने वगैरह, ये माँ पिता सब कुछ उसमें रखा हुआ था और असली कथा पे था।
हाँ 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 हाँ। नहीं, मैसेजिंग, सोशल मैसेजिंग था, वो अच्छा था। हाँ,
हाँ, तो
बहरहाल pm modi ने आखिरी बार जिस paa फिल्म को देखा, आपको बता दें ये फिल्म साल 2009 में आई थी, जिसमें Amitabh Bachchan ने एक बच्चे का किरदार निभाया था जो एक खास तरह की बीमारी से पीड़ित था। फिल्म में अभिषेक बच्चन ने उस बच्चे के पिता का रोल निभाया था। तो वहीं दूसरी फिल्म a Wednesday की बात करें तो ये फिल्म सितंबर 2008 में आई थी, जिसमें anupam Kher और नसीरुद्दीन शाह ने मुख्य किरदार निभाया था। pm modi ने आतंकवाद पर बनी फिल्म a Wednesday को फिल्म अभिनेता anupam Kher के कहने पर देखा था। paa और a Wednesday इन दोनों फिल्मों के अलावा pm modi ने एक भी फिल्म नहीं देखी है। यानी प्रधानमंत्री रहते हुए नरेंद्र modi ने फिल्मों से दूरी बनाए रखी।
ये बहुत बहुत लोग बहुत कुछ जानना चाहेंगे आपके बारे में, क्योंकि आपके पर्सनल मतलब जो लाइफ होती है कि जैसे कि मैं आपको बताऊं, मेरे ए, मेरा ड्राइवर है, उसकी बेटी, उसने एक, मैं उसको पूछना उसको पूछ रहा था कि आ, बेटे तो अगर नरेंद्र modi जी को, हमारे प्रधानमंत्री को कोई क्वेश्चन पूछना चाहेगी तो क्या पूछना चाहेगी? तो कमाल का सवाल उसने पूछा कि क्या हमारे प्रधानमंत्री आम खाते हैं? ये अभी उसका क्वेश्चन है कि आम खाते हैं, और अगर खाते हैं तो क्या काट के खाते हैं या ऐसे गुठली के साथ खाते हैं? मगर होता है ना वॉश बेसिन के ऊपर खड़े होके गुठली के साथ आम खाना, उसका मजा ही कुछ और होता है। तो मैं जानना चाहूंगा कि आप आम खाते हो सर?
एक तो मैं आम खाता भी हूँ और आम खाना मुझे बहुत पसंद भी है, और गुजरात में आम रस की परंपरा भी है।
अच्छा, वो तो बहुत।
लेकिन जब मैं छोटा था तो वैसे तो कोई आम वाम खरीदना वरीदना तो हमारे लिए कोई उस प्रकार की कोई लग्जरी हमारे फैमिली थी नहीं, लेकिन कभी खेतों में चले जाते थे तो हमारा देश का जो किसान है बड़ा उदार रहता है।
हम्म हम्म
कोई खेत में आकर के खाता है तो कभी रोकता नहीं है, चोरी करता है तो रोकता है।
हम्म हाँ, बिल्कुल।
तो आम के पेड़ पर जो पकी हुई आम थे वो खाना हमें ज़रा ज़्यादा पसंद था।
अच्छा,
यानी उतारने के बाद पकाया हुआ नहीं, नेचुरल कोर्स में पका हुआ, और फिर पूरा का पूरा। अच्छा, तब तो ये हाइजीनिक की है कोई समझ भी नहीं थी कि धोना चाहिए, टिकना करना कुछ नहीं समझते थे, ऐसा ही अपना कर लेते थे।
हाँ मतलब
लेकिन बाद में जैसे जैसे बढ़े तो कई वैरायटियों के विषय में जानने लगे, आम रस खाने की आदत लगी। लेकिन आम दोनों मुझे कंट्रोल करना पड़ता है।
अच्छा, अभी फिलहाल कंट्रोल करना पड़ता।
अब फिलहाल में मुझे सोचना पड़ता है कि इतना खाऊं या ना खाऊं। <laughs>
नरेंद्र जी, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपने कभी सोचा था कि आप प्रधानमंत्री बनेंगे? कभी आपने सोचा था? और सोचा भी था तो कौन से साल में, कौन सी उम्र में आपने सोचा था कि मैं इस देश को चलाना चाहूँगा?
कभी ऐसा विचार नहीं आया।
अच्छा।
और सामान्य लोगों के मन में बात गले नहीं उतरती है। शायद जो बन जाते हो सबके जीवन में ऐसा होगा। मैं नहीं मानता हूँ कि यानी कोई एकदम फैमिली ही उसी प्रकार से बैकग्राउंड वाली हो और किसी के मन में इच्छा जगती हो तो बहुत स्वाभाविक है। वरना मेरा जो फैमिली बैकग्राउंड है उसमें तो अगर मुझे कहीं अच्छी सी नौकरी की भी मिल गई होती तो शायद मेरी माँ अड़ोस पड़ोस के लोगों को गुड़ खिला देती कि चलो भाई बेटे को वहाँ नौकरी मिल गई, क्योंकि उससे ज़्यादा हमने तो कुछ सोचा नहीं था, गांव के बाहर कुछ देखा नहीं था। ये तो ऐसी ही यात्रा चल पड़ी और देश मुझे लेता चला गया।
तो अपने आप ही बनते चले गए सब कुछ।
हाँ, कुछ न कुछ जिम्मेवारियाँ आती गई।
बहुत ही मतलब नेचुरली रहा है इसमें।
वैसे मुझे मेरी दृष्टि से, मेरे व्यक्तिगत जीवन की दृष्टि से अननेचुरल लग रहा है, क्योंकि मेरा बैकग्राउंड, मेरी दुनिया, आज की जो राजनीति का तौर तरीका उसमें ये सब बैठता ही नहीं है जी।
ओके।
मुझे भी आश्चर्य हो रहा है कि देश मुझे इतना प्यार कैसे करता है और इतना सारा क्यों मुझे देता रहता है।
जहाँ तक मैंने पढ़ा है आप सन्यासी बनना चाहते थे या आप सोल्जर या आर्मी में जाना चाहते थे, ऐसा कुछ भी था? मैंने पढ़ा है ये।
ये ये आपकी बात सही है, ये आपकी बात सही है। बचपन में <clears throat> मेरा एक स्वभाव था, किताबें पढ़ना, लाइब्रेरी चला जाता था, तो बड़े-बड़े लोगों के जीवन पढ़ना ये शौक़ रहता था। कभी फौज वाले यूनिफॉर्म में निकलते थे तो मुझे बड़ा देखता था, कभी बच्चे की तरह खड़े होकर के सैल्यूट कर देता था, मन करता था कुछ ना कुछ। इतने में 1962 का वॉर हो गया, तो हमारे यहाँ से दूर एक मेहसाणा स्टेशन है मेरे गांव से, तो वहाँ स्टेशन पे सब लोग जो फौज के लोग ट्रेनों में जाते थे उनका बड़ा सत्कार करते थे, चाय वगैरह, तो मैं भी चला जाता था। तो जा कर के मैं भी वो, तो मुझे बड़ा मज़ा आता था। तो मन पे हो गया कि हाँ ये देश के लिए जीने मरने वाला रास्ता है, तो कभी उस दिशा में सोचता था।
हाँ हाँ।
इतने में एक बार मैंने कहीं पढ़ा कि गुजरात में कोई सैनिक स्कूल है, उसमें आप दाखिल हो सकते हैं। तो हमने अपना, अरे उस समय शायद एक रुपया दो रुपये से उसका सारा जानकारी हम मंगवाते थे। अब हमें तो अंग्रेजी आती नहीं थी, तो हमारे मोहल्ले में एक स्कूल के प्रिंसिपल मिस्टर रास बिहारी मणियार करके रहते थे, तो मैं उनके पास चला गया।
हम्म, अच्छा।
मुझे कभी बड़े व्यक्ति से मिलने से कभी संकोच नहीं होता था, तो ऐसे ही फिर चला गया मैं बाहर।
ये बात सही है कि भीतर मन में था तो मैं रामकृष्ण मिशन में चला गया। एक स्वामी आत्मस्थानंद जी हुआ करते थे, अभी उनका करीब हंड्रेड ईयर उम्र में अभी स्वर्गवास हुआ। तो मैं सीएम बना तो मेरे घर उनको फिर बुलाया मैंने, प्रधानमंत्री बना तो उनके यहाँ चला जाता था। अभी कलकत्ते में अस्पताल में थे तो दो तीन बार हो आया था मैं। तो वो बड़ा बहुत मुझे प्यार करते थे, समझाते थे ज़िंदगी क्या है, टिकना क्या है। रामकृष्ण मिशन आश्रम में कुछ समय रखते थे मुझे। विवेकानंद जी जिस कमरे में रहते थे उसमें मुझे घंटों तक बैठने के लिए मौका देते थे।
हाँ।
तो ये सारे नए नए अनुभव होने लगे।